गाइस अभी हाल ही में Black Shark 2 में joyui 11 का अपडेट आया जो कि Android 10 पे बेस्ड है। अब मैंने अपने फ़ोन को अपडेट करने के बाद अच्छे से यूज़ कर लिया और यार यहाँ पर मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। लेकिन मैं आप लोगों को बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करता कि आप लोग इस अपडेट को इंस्टॉल करो, और ऐसे मैं क्यों बोल रहा हूँ आपको आगे वीडियो में पता चल जाएगा। और गाइस आज की जो वीडियो मैंने अपने सेटअप पे शूट नहीं करी क्योंकि यार अभी जो मेरा सेटअप है वो नया बिल्ड हो रहा है। अगर आप लोग बोलोगे तो गाइस आप लोगों के लिए एक सेटअप टूर की वीडियो भी लेके आ जाऊंगा, लेकिन अभी के लिए यार वीडियो मुझे थोड़ी कॉम्प्रोमाइज करके बनानी पड़ी। बट गाइस बहुत जल्दी आने वाली वीडियोज में आप लोग को मेरा नया सेटअप दिख जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगे तो कर देना लाइक, और ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो गाइस चैनल को भी कर देना सब्सक्राइब। अब मैं मिलता हूं आप लोगों से एक छोटे से इंट्रो के बाद। तो सबसे पहले बात करते हैं कुछ अच्छी चीज़ों के बारे में जो कि joyui 11 में आई है। तो गाइस यहाँ पर जो UI है यार वो पहले के कंपैरिजन में थोड़ा बहुत स्मूथ हो गया। यहाँ पर जो ट्रांजिशन है और एनिमेशन है वो और भी ज़्यादा पहले के कंपैरिजन में स्मूथ हो गई है। तो गाइस जो पहले हल्का फुल्का कहीं पर स्टटर अगर होता था तो वो अभी नहीं हो रहा है। अब यार सेकंड अच्छी चीज़ के बारे में बात करूँ तो गाइस इसमें एक नया ऑप्शन ऐड कर दिया कि पहले तो जैसे क्या होता था कि हम ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में सिर्फ टाइम देख सकते थे, लेकिन अब यार यहाँ पर हम मैसेजेस भी देख पाएंगे। यहाँ पर एम्बिएंट डिस्प्ले नाम का एक नया ऑप्शन डाल दिया गया है जहाँ पर अब हम टाइम के साथ साथ मैसेजेस भी देख पाएंगे। हम अपने हिसाब से कोई भी मैसेज यहाँ पर डाल सकते हैं, कुछ भी डाल सकते हैं जो कि हम लोग एम्बिएंट डिस्प्ले में चला पाए। तो यार यही दो चीज़ मुझे लगी जो कि joyui 11 में थोड़ी बहुत अच्छी आई है। अब बात करते हैं उन सब बेकार चीज़ों के बारे में जो कि इस अपडेट में आया है। तो यार सबसे पहले शुरुआत करते हैं यहाँ पर इसके UI से। तो यार जैसे कि मैंने पहले बोला था कि UI पहले के कंपैरिजन में स्मूथ हो गया, तो हाँ यार स्मूथ बिल्कुल हो गया, लेकिन अपडेट से पहले यार बिल्कुल एक स्टॉक एंड्रॉइड वाली फील आती थी, क्योंकि अपडेट से पहले जो फोन में UI था वो बहुत ही ज़्यादा सिमिलर था स्टॉक एंड्रॉइड से। लेकिन यार अभी इसका जो UI है वो बिल्कुल MIUI 11 12 जैसा बना दिया। यहाँ पर बिल्कुल जो xiaomi के फोन होते हैं उस तरह की फीलिंग आ रही है इसको भी चलाते हुए। लेकिन अच्छी बात यह है कि जो फोन है वो पहले के कंपैरिजन में थोड़ा स्मूथ हो गया। अब ये सबकी अपनी पर्सनल प्रेफरेंस होती है, किसी को स्टॉक एंड्रॉइड पसंद है तो किसी को MIUI पसंद है। मेरे को पर्सनली यार यहाँ पर स्टॉक एंड्रॉइड ज़्यादा बेटर लगता है क्योंकि वो ज़्यादा क्लीन होता है। अब यार यहाँ पर बात करूँ दूसरी बेकार चीज़ के बारे में तो फोन में यार काफ़ी सारे ब्लोटवेयर डाल दिए गए। अब जो हमें MI के जितने भी ऐप्स देखने को मिलते हैं वो बहुत सारे डाल दिए गए, साथ ही में कुछ फालतू के एप्लीकेशंस भी डाल दिए। हालांकि हम सारे बेकार के ऐप्स को अनइंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन जितने भी यार MIUI वाले ऐप्स हैं हम उनको अनइंस्टॉल नहीं कर सकते। अब तीसरी जो मुझे सबसे बेकार बात लगी इस अपडेट की कि यार अब इस फोन में एड्स आनी शुरू हो गई। हालांकि एड्स पहले भी आती थी, लेकिन अब यार बहुत ही ज़्यादा एड्स देखने को मिलती है। गाइस यहाँ पर जितने भी ऐप्स हैं MIUI के खुद के, जैसे कि MI cloud हो गया, MI store हो गया, MI gallery, MI theme, MI security, यार हर जगह पे यहाँ पे एड्स बहुत ही ज़्यादा आने लग गई। गाइस आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने यहाँ पर MI cleaner चलाया था जहाँ पर ये एप्लीकेशन फोन की सारी जंक फाइल को क्लीन कर देता है, लेकिन यहाँ पर भी हम लोग ऐड देखने को मिल जाती है। अब यार सबसे ज़्यादा अनोइंग बात यह है कि जितनी भी एड्स है ये कोई बैनर वाली ऐड नहीं है कि जैसे कोई साइड में आई तो हमने उसको हटा दिया फिर स्क्रॉल कर दिया, यार इस तरह की ऐड नहीं है। ये सारी फुल डिस्प्ले वाली ऐड है जिसको ऊपर टाइमर चलता रहता है, बस हमें वेट करना होता है कि कब टाइमर खत्म हो तो ये हम इसको स्किप कर पाएंगे। तो बिना उसके यार हम इस ऐड को स्किप नहीं कर सकते। तो सही में यार मैं बहुत ही ज़्यादा तंग हो गया क्योंकि अब इतनी ज़्यादा एड्स इस फोन में देखने को मिलती है जो कि हमें Redmi के फ़ोन में भी देखने को नहीं मिलती। हालांकि यार हम लोग को सेटिंग्स में ऑप्शन मिलते हैं यहाँ पे एड्स को बंद करने का, लेकिन उसके बाद भी यार सिर्फ 80% एड्स बंद होती है, यहाँ पर अभी भी एड्स देखने को मिलती है। गाइस मैंने सेटिंग्स में जाकर एड्स को बंद कर दिया था। उसके बाद यहाँ पर जितने भी MI के एप्लीकेशन है, जैसे MI cloud, MI store, MI gallery, यार यहाँ पर हर जगह बैनर वाली ऐड अभी भी देखने को मिल रही है। तो मुझे नहीं पता यार ये कोई बग है या फिर Black Shark वाले जानबूझ के एड्स को दे रहे हैं। अब आते हैं गाइस गेमिंग सेक्शन की तरफ। तो यार यहाँ पर जो इसका खुद का Black Shark गेमिंग लॉन्चर है, यहाँ पे भी हम लोग को काफी सारे अपडेट देखने को मिल जाते हैं। लेकिन गाइस यहाँ पर भी एक्सपीरियंस कुछ खास नहीं रहा। यहाँ पर यार जब मैंने PUBG खेलने की कोशिश करी तो परफॉर्मेंस तो डेफिनेटली बहुत ही ज्यादा अच्छी थी, कोई भी यहाँ पर फ्रेम ड्रॉप या फिर लैग देखने को नहीं मिल रहा था। लेकिन यार फोन पहले के कंपैरिजन में बहुत ही जल्दी हीटअप हो रहा था। मतलब कि अगर मैं नॉर्मल टेम्परेचर में खेल रहा हूँ तो ठीक है, मैं मान सकता हूँ गर्मी है बाहर के टेम्परेचर में, तो इसलिए फोन ज़्यादा हीटअप हो रहा है। लेकिन यार जब मैं AC on करके गेम खेलता हूँ तो भी गाइस फोन बहुत ज़्यादा हीट हो रहा था। और हीट नहीं गाइस, एक्चुअली इसको ओवर हीट बोलूंगा, क्योंकि यार AC on करने के बाद पूरा रूम चिल हो गया, उसके बाद भी यार फोन बहुत ही ज्यादा हीट कर रहा था PUBG खेलते वक्त। गाइस हीटिंग इशू तो अब इस फोन में आ ही गया, साथ ही में हम लोग को यहाँ पर बैटरी ड्रेन इशू भी देखने को मिल जाता है। अपडेट से पहले जब मैं इस फोन में गेमिंग करता था, जब PUBG खेलता था, तो यार जब नॉर्मल एरांगल का एक मैच में लगाता था 30 मिनट्स वाला, तो उस टाइम यार जो बैटरी ड्रेन होती थी मेरी एक मैच में वो 9 से 10% के आसपास होती थी। लेकिन यार अभी सेम मैच में सेम 30 मिनट के अंदर जब मैं एरांगल गेम खेलता हूँ तो यार वहां पर अब जो मेरी बैटरी ड्रेन हो रही है वो 17 से 18% बैटरी ड्रेन हो रही है। मतलब ऑलमोस्ट यार डबल यहाँ पर बैटरी ड्रेन हो रही है, जो कि एक बहुत ही ज्यादा सीरियस इशू है। और यार सिर्फ गेमिंग में नहीं, यहाँ पर नॉर्मल यूसेज में भी बैटरी बहुत ही ज़्यादा तेजी से ड्रेन हो रही है। मतलब अगर आप इंस्टाग्राम भी सर्व करते हो ना तो यार बहुत ही तेजी से यहाँ पर बैटरी ड्रेन हो रही है। फीलिंग बिल्कुल ऐसी आ रही है कि मैं अभी कोई आईफोन यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास यार अभी ऑलरेडी आईफोन 7 है, उसको गाइस जब मैं यूज़ करता हूँ तो बैटरी बहुत ही ज़्यादा तेजी से ड्रेन होती है। सिमिलर गाइस मेरे को यहाँ पर एक्सपीरियंस हो रहा है Black Shark 2 में। यार यहाँ बिल्कुल ऐसा नहीं लग रहा कि जो बैटरी है वो 4000 mAh की है। यार बाकी सब तो ठीक है, लेकिन यहाँ पर हीटअप और बैटरी इशू को सीरियसली जल्दी फिक्स करना पड़ेगा Black Shark वालों को। तो यार अभी के लिए मैं सीरियसली आप लोग को रिकमेंड नहीं करता कि आप लोग joyui 11 पे अपडेट करो। जैसे ही यार यहाँ पर Black Shark की तरफ से कोई ऐसा अपडेट आता है जहां पर वो लोग ये सब चीज को फिक्स कर देते हैं, तब मैं इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा और आप लोगों को बता दूंगा कि गाइस अब सही टाइम है आप लोगों को अपडेट करने का। हालांकि यार अगर आप लोग को गेमिंग से मतलब नहीं है, ऐड से मतलब नहीं है, तो डेफिनेटली आप लोग कर सकते हो, मैं कौन होता हूं आप लोगों को रोकने वाला। लेकिन तभी भी गाइस अगर आप मेरे एडवाइस लोगे तो अभी के लिए अपडेट मत करना। और गाइस अगर आप में से कोई ऐसा बंदा जो कि ऑलरेडी अपडेट कर चुका है तो नीचे यार मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि क्या आपके साथ भी सेम एक्सपीरियंस हो रहा है या फिर मेरा ही फोन ज्यादा हीट हो रहा है। हालांकि यार यहाँ पर जो मेरा गेमिंग एक्सपीरियंस था PUBG खेलते हुए तो काफी ज्यादा अच्छा था, लेकिन यार क्योंकि यहाँ पर बैटरी बहुत जल्दी ड्रेन हो रही थी, साथ ही में फोन यार हीट भी बहुत ज्यादा हो रहा था, और क्योंकि यार इस फोन में हम लोग को एल्यूमिनियम ज्यादा देखने को मिल जाता है, तो जो एल्यूमिनियम है वो सीरियसली बहुत ही ज्यादा गर्म हो गया था, जिसकी वजह से यार कई बार तो ऐसा होगा कि मुझे फोन पकड़ के लिटरली AC के सामने खड़ा होना पड़ा कि ताकि फोन जल्दी से कूल हो जाए। सो गाइस बस आज की वीडियो के लिए इतना ही यार। मैंने आप लोगों को बताया कि Black Shark 2 में किस तरह का अपडेट आया है, और मेरे डिवाइस मानो तो अभी के लिए इसको अपडेट मत करना। मैं यहाँ पर सीरियसली इसको इंस्टॉल करने के बाद बहुत ज्यादा पछता रहा हूँ। हालांकि मेरे पास कोई रिवर्ट बैक करने का ऑप्शन नहीं है, तो ताकि यार आप लोग इस सिचुएशन में ना आ जाओ, मेरी बात मानो, इस अपडेट को इंस्टॉल मत करना। सो गाइस बस आज की वीडियो के लिए इतना ही। आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो अच्छी लगे तो कर देना लाइक, और ऐसी वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को भी कर देना सब्सक्राइब। अब मैं मिलता हूँ आप लोगों से एक और कमाल वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and see ya.